तो इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल यानी कि ICC ने T20 world cup 2024 का 100% कंफर्म और फाइनल शेड्यूल ऑफिशियली आधिकारिक तौर पर अनाउंस कर दिया है। इस वीडियो में आपको पूरी विस्तार से बताने वाले कि आखिर T20 world cup 2024 किस तारीख से शुरू होगा, किस तारीख को खत्म होगा, इसमें टोटल कितनी टीम पार्टिसिपेट करेंगी, वो कौन कौन सी टीमें होंगी और इन सभी टीमों के बीच टोटल कितने मैचेस खेले जाएंगे और सभी मैचेस कब और कहां और कौन से स्टेडियम में खेले जाएंगे। जबकि Groups की भी बात करेंगे कि आखिर कौन सी टीम किस ग्रुप में मौजूद है और किस फॉर्मेट में खेला जाएगा ये टूर्नामेंट। ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, शुरू से लेकर लास्ट तक पूरी वीडियो देखते रहें। तो बात करते हैं सबसे पहले इसके Date और तारीख के बारे में। तो इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल यानी कि ICC ने ऑफिशियली अनाउंस कर दिया है कि ICC men's T20 world cup 2024 साल 2024 में खेला जाएगा जून के महीने में, जो कि 4 जून 2024 से यह टूर्नामेंट शुरू होने वाला है और 30 जून 2024 को इसका फाइनल महामुकाबला खेला जाएगा। अब जहां इससे पहले world cup 2023 ODI format में खेला गया था 50-50 ओवरों का, लेकिन इस बार T20 world cup 2024 ODI format में नहीं बल्कि T20 format में खेला जाएगा 20-20 ओवरों का, जो काफी जबरदस्त और शानदार होने वाला है। और इस T20 world cup 2024 में 10 टीमें नहीं बल्कि टोटल 20 टीमें पार्टिसिपेट करने वाली हैं। जी हां, टोटल 20 टीमें खेलेंगी और इन 20 टीमों के बीच टोटल 55 मुकाबले खेले जाएंगे। अगर हम बात करें इसके host के बारे में कि आखिर कहां पर खेला जाएगा यह टूर्नामेंट, तो T20 world cup 2024 West Indies और usa यानी कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में खेला जाएगा। अगर हम बात करें इस टूर्नामेंट के फॉर्मेट के बारे में तो T20 world cup 2024 group stage और नॉकआउट फॉर्मेट में खेला जाएगा। अब चूंकि इस टूर्नामेंट में टोटल 20 टीमें पार्टिसिपेट करेंगी तो सबसे पहले सभी 20 टीमों के बीच ग्रुप स्टेज के मुकाबले खेले जाएंगे, जहां एक ग्रुप में 5 टीमें होंगी, टोटल 4 ग्रुप होंगे और सभी टीमें Groups में अपने Groups की बाकी बची हुई टीमों से एक एक मुकाबला खेलेंगी। यहां से सभी 4 ग्रुप से टॉप की 2-2 टीम क्वालिफाई करेंगी सुपर 8 के लिए और बाकी की 3-3 टीमें सभी ग्रुप से यहीं से बाहर हो जाएंगी। तो जब 4 ग्रुप से टॉप की 2-2 टीम सुपर 8 के लिए क्वालिफाई करेंगी तो 8 टीमों के बीच सुपर 8 के मुकाबले खेले जाएंगे। उसके बाद सुपर 8 में सभी 8 टीमों के बीच मुकाबले खेले जाएंगे तो सुपर 8 में से टॉप की 4 टीमें क्वालिफाई करेंगी सेमीफाइनल के लिए और बाकी की 4 टीम यहीं से बाहर हो जाएंगी। उसके बाद 2 सेमीफाइनल मुकाबले खेले जाएंगे, दोनों ही सेमीफाइनल से एक एक टीम पहुंचेंगी फाइनल में और इस तरह से T20 world cup 2024 का फाइनल महामुकाबला खेला जाएगा। अब अगर हम बात करें T20 world cup 2024 की सभी टीमों के बारे में कि आखिर वो कौन सी 20 टीमें हैं जो इस टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट कर रही हैं और T20 world cup 2024 का Venue क्या है, स्टेडियम क्या है, कौन कौन से स्टेडियम में सभी मैचेस खेले जाएंगे, तो वीडियो में पूरी विस्तार से बताएंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप भी डेली IPL और क्रिकेट की वर्ल्ड में सबसे फास्ट सबसे पहले हर एक न्यूज एंड अपडेट्स और वीडियोस जबकि डेली ड्रीम 11 फैंटेसी टीम बिल्कुल फ्री में मुफ्त में पाना चाहते हैं तो अभी फटाफट हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में पिन है, वहां पर आपको सब कुछ अपडेट सबसे पहले दिया जाता है। अब जो भी सच्चे क्रिकेट प्रेमी है वो हमारे Telegram Channel को जरूर ज्वाइन करेंगे। लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में पिन है, लिंक पर क्लिक करिए और हमारे टेलीग्राम फैमिली का हिस्सा बनिए।
अब बढ़ते हैं वीडियो की ओर, तो बात करते हैं सबसे पहले T20 world cup 2024 के स्टेडियम Venue के बारे में। तो आपको बता दें कि T20 world cup 2024 total 10 venue 10 stadium में खेले जाएंगे। 7 स्टेडियम westindies में, तो वहीं 3 स्टेडियम usa यानी कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में है। तो पहला स्टेडियम है अंटीगा एंड बरबुडा का North Sound Sir Vivian Richards stadium. दूसरा स्टेडियम है बारबाडोस के ब्रिंग टाउन कैनिस्टन ओवल स्टेडियम। तीसरा ग्राउंड है डोमिनिका के रोसियो विंडसोर पार्क स्टेडियम। तो वहीं चौथा स्टेडियम है गुयाना के प्रोविडेंस स्टेडियम। तो वहीं पांचवा Venue है सेंट लूसिया का डेरेन सेमी क्रिकेट ग्राउंड। तो वहीं छठा स्टेडियम है किंग्सटाउन का आर्नोस वैली स्टेडियम। तो वहीं सातवां स्टेडियम है ट्रिनिडाड एंड टोबैगो का Port of Spain Queens Park Oval stadium. तो वहीं आठवां स्टेडियम है ग्रैंड फेरी का ग्रैंड फेरी स्टेडियम। नौवां स्टेडियम है लाउडरहिल का सेंट्रल ब्रोवर्ड पार्क स्टेडियम। तो वहीं 10वां स्टेडियम है East Meadow Eisenhower Park stadium. तो ये रहे T20 world cup 2024 के सभी 10 वेन्यूज, 10 स्टेडियम, इन सभी स्टेडियम पर खेले जाएंगे सभी मुकाबले। अब बात करें सभी टीमों के बारे में, तो T20 world cup 2024 में टोटल 20 टीमें पार्टिसिपेट करने वाली हैं। तो सभी 20 टीम कुछ इस तरह से। तो पहली टीम है यूनाइटेड स्टेट्स यानी कि usa अमेरिका, दूसरी टीम westindies है, जबकि Australia, England, India, Netherlands, New Zealand, Pakistan, South Africa, Sri Lanka, Afghanistan, Bangladesh, Ireland, Scotland, Papua New Guinea, Canada, Nepal और ओमान। तो ये सभी 18 टीमें जो ऑफिशियली क्वालिफाई कर चुकी हैं T20 world cup 2024 के लिए। अभी दो और टीमें आएंगी क्वालिफाई से क्वालिफाई करके, जो कि नामीबिया में 22 नवंबर से लेकर 30 नवंबर 2023 तक खेला जा रहा अफ्रीका क्वालिफायर। तो यहां से टॉप की दो टीम क्वालिफाई करेंगे T20 world cup 2024 के लिए। तो ये सभी 20 टीमें। तो फिलहाल इस वीडियो में बस नहीं, ये सभी जानकारी T20 world cup 2024 को लेकर ये सब कुछ कंफर्म और फाइनल हो चुका है। अभी सभी मैचों का शेड्यूल अनाउंस नहीं हुआ कि कौन सा मुकाबला किस दिन किस टीम से खेला जाएगा। जैसे ही सभी मैचों का पूरा कंफर्म शेड्यूल अनाउंस होता है, आपको सबसे पहले इसी चैनल Cricket SuperFans पर उसकी अपडेट से दी जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर लें, लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में पिन है।